अमेशा ने हैदरबाद से विपक्ष पर करारे प्रहार किये, सवाल भी पूछे, आपको दिखाते है स्पेशल रपोर्ट तब ग्रह मंत्री सर्दार पटेल ने पहली बार यहां तिरंगा फेराय था और अब अमिट शाह ने तिरंगा फेराया 75 साल चले गए, जीनों ने यहां पर साशन किया, उन्होंने वोट बेंक की राजनिती के कारण हैदराबाद मुक्ती दिन मनाने का सहास नहीं किया वादे तो अनेक लगों ने किये, चुनाओं में वादे किये, आंदोलनों में वादे किये, मगर सत्ता पर आते ही गजाकारों की भई से पलट अमिच्छा ने हैदराबाद जाकर जंडा फैराया और निजाम शासन में हुए अत्याचारों के बाद याद दिलाया तो सियासी पारा चड़ने आही था रज्जी की टियरस सरकार ने तो कारिकरम से दूरी बनाई है लेकिन हैदराबाद सांसर असुत दीन ववैसी ने केंदर सरकार की नियत पर ही सवाल उठा दिये आप इसको इंटिग्रेशन डे के तोर पर क्यों नहीं मनाना चाहते मनाईए ना सब को रखी हम भी आते हमने आने तयार थे सिर्व ववैसी ही नहीं तेलंगाना के सीम केसी आर ने भी अमेच शाह के कारिकरम से दूरी बनाई जबकि उन्हें बतार मुख्य मंत्री इस कारिकरम के लिए आमंत्रित किया गया था मुक्ति दिवस की जगए टियरेस तेलंगाना एकिकरन दिवस मना रही है ओवैसी को मुक्ति दिवस नाम से समस्य है सारी लड़ाई अगले साल होने वाले बिधान सबाग चुनाओ और फिर लोग सबाग चुनाओ की है हिंदू बीजेपी का कोर वोटर ओवैसी को मुस्लिमों का चहरा माना जाता है रही बार टियरेस की तो इस बार चुनाओती बड़ी होने वाली है क्योंकि मिशन दक्षिन पत पर बीजेपी ने अपने सबसे बड़े रणनितिकार को उता रहा है बीरोरीपोर्ट अच्टाग